नमस्ते दोस्तों, आप कैसे हैं? अच्छे होंगे, दुरुस्त होंगे। आज की वीडियो में बात करने वाले ICICI Lombard health advantage policy के बारे में। ये कि ICICI lombard का पुराना प्रोडक्ट है, लेकिन आज के डेट में ये सितंबर में उन्होंने लॉन्च किया है। सितंबर 2022 में उन्होंने नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है with add on benefits. Add on मतलब ऑलरेडी इस पॉलिसी में कुछ नए बेनिफिट्स ऐड करके उसको एक नया प्रोडक्ट एज अ वो सेल कर रहे हैं। तो मेरे हिसाब से ये सबसे अच्छा प्रोडक्ट इन ICICI lombard में अभी तक का है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हेल्थ एडवांटेज पॉलिसी के बारे में। कंप्लीट डिटेल्स वीडियो है, ठीक है। कंप्लीट इस वीडियो को आप देखिए। अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब, और बिल्कुल ये वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक कर सकते हो। अगर कोई परचेस करना चाहता है प्रोडक्ट और किसी को प्रोडक्ट के बारे में जानना है तो आपके फ्रेंड्स और कलीग्स को अभी इस वीडियो को फॉरवर्ड बिल्कुल कर सकते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा ना लंबा करते हुए मैं आपको जल्दी से स्टार्ट करना चाहता हूँ बेनिफिट्स के बारे में। तो जो बेनिफिट इस पॉलिसी में दिए हैं, ठीक है, world wide cover. World wide cover से ये पॉलिसी बेनिफिट्स इस पॉलिसी में क्या क्या मैं आपको पहले ओवरलुक बता देता हूँ। वर्ल्ड वाइड कवर मतलब आपने पूरे वर्ल्ड में कहीं पे भी आप ट्रीटमेंट ले सकते हो, लेकिन आपको मिनिमम जो है 25 लाख रुपए का या उससे ज़्यादा सम इंश्योर्ड अगर आप लेते हैं तो आपको ऑल ओवर वर्ल्ड में किधर भी आप ट्रीटमेंट ले सकते हो with the ten percent of copay, ठीक है। टेली कंसल्टेशन इसमें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है इनबिल्ट, मतलब आप किसी भी डॉक्टर से फ़ोन पे या वीडियो कॉल पे बात करके आपका हेल्थ का इश्यू जान सकते हो। अगर कुछ प्रॉब्लम है तो उनको डिस्कस कर सकते हो। टेली कंसल्टेशन आपको इसे मिल जाता है। प्री एंड पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन में इसमें आपको दिया गया है। डे केयर ट्रीटमेंट है, मतलब इन डे केयर में जो भी less than twenty four hours surgeries होती है, डे केयर ट्रीटमेंट तो इसमें कवर है। डोमेस्टिक और एयर एम्बुलेंस इसमें भी कवर है। ये सिर्फ ओवरऑल बता रहा हूँ, उसके बाद आगे मैं आपको समझा देता हूँ। सरफेसेस एम्बुलेंस मतलब one hospital to another hospital जो होता है वो सरफेस एम्बुलेंस होता है, ठीक है। होम ट्रीटमेंट इस पॉलिसी में कवर है। क्लेम प्रोटेक्ट इस पॉलिसी में है। सम इंश्योर्ड प्रोटेक्ट इस पॉलिसी में है। क्लेम प्रोटेक्ट मतलब नॉन पेएबल जो आइटम होते हैं मेडिकल्स के, टॉयल्स हो गया, टिश्यूज़ हो गया, ठीक है, वो भी इसमें क्लेम करा सकते हो। सम इंश्योर्ड प्रोटेक्ट मतलब जो सम इंश्योर्ड आपको क्लेम फ्री ईयर होता है, जब भी आप पॉलिसी में क्लेम नहीं लेते हो तो आपको एक बोनस मिल जाता है पॉलिसी को सम इंश्योर्ड का, ठीक है। वो बोनस को प्रोटेक्ट करने के लिए सम इंश्योर्ड प्रोटेक्शन होता है, ठीक है। अगर कोई जो वैक्सीनेशन होता है, जो सीनियर सिटीजन होता है ना, वो फेमोकोलन जो वैक्सीन होता है, अगर वो लेता है, अगर ऑलरेडी लिया है किसी ने, तो आप बोल सकते हैं कि 1.5% का आपको इसमें प्रीमियम के ऊपर डिस्काउंट मिल जाता है। Other value added service policy में भी है, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया वीडियो कॉल टेली कंसल्टेशन आपको डॉक्टर से मिल जाता है, टेली मेडिसिन ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। फार्मा एंड डिस्काउंट सर्विसेज आपको नियरेस्ट हॉस्पिटल या फिर ऑनलाइन ऑर्डर करने का डील एंड डिस्काउंट मिल जाता है।
डॉक्टर से ऑनलाइन चैट कर सकते हो, डॉक्टर से कॉल कर सकते हो। और इनका खुद का हेल्थ असिस्टेंट सर्विस है, ठीक है। तो कोई होम ट्रीटमेंट चाहिए या फिर व्हील चेयर चाहिए या फिर कुछ प्रॉब्लम है तो icici lombard का खुद का एक हेल्थ असिस्टेंट सर्विस होता है। या एम्बुलेंस को कॉल करना हो या बेड अवेलेबल चेक करना है, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट लेना है, ये हेल्थ असिस्टेंट में आता है, ठीक है। तो इस पॉलिसी में जब ले, अगर आप पॉलिसी को एनरोल करना चाहते हो, जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है वो पहले हम देखते हैं। एज एंट्री जो मिनिमम होता है अठारह ईयर्स, ठीक है, मिनिमम अठारह ईयर्स हो सकता है। और चाइल्ड जो का एज है नाइन्टी डेज से ट्वेंटी फाइव ईयर्स होता है मिनिमम एज एंट्री, ठीक है। अडल्ट के लिए मिनिमम एटीन ईयर्स होना चाहिए और चाइल्ड के लिए मिनिमम नाइन्टी या नाइन्टी वन डेज होना चाहिए up to the twenty five years, ठीक है। और जो एंट्री एज मैक्सिमम जो एंट्री एज होता है अडल्ट sixty five years, sixty five years अगर है तो आप ले सकते हो, उससे ज़्यादा का आपको पॉलिसी में एनरोल नहीं करा सकते अगर मोर देन सिक्सटी फाइव ईयर, ठीक है। और एज एग्जिट एज, जब पॉलिसी कोई एग्जिट एज नहीं है, अडल्ट लाइफ लॉन्ग आप इस पॉलिसी में कंटिन्यू करा सकते हो। लेकिन कोई चाइल्ड आपने ऐड किया है पॉलिसी में ऑलरेडी, अगर वो दस या बारह पंद्रह साल का है तो वो पॉलिसी आप कंटिन्यू रिन्यूअल करते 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 आपका बेटा पच्चीस साल का हो जाता है तो वो ऑटोमेटिकली वो पॉलिसी में से एग्जिट हो जाएगा और आपका अकॉर्डिंगली जितना प्रीमियम वो आपके बेटे के ऊपर चार्ज कर रहा है एग्जिट होने के वो उतना कम भी हो जाएगा, ठीक है। Age proposal eighteen years and above होना चाहिए। पॉलिसी टर्म एक साल का आप ले सकते हो या फिर दो दो साल का भी ले सकते हो या फिर तीन तीन साल का ले सकते हो। दो साल का लेने से आपको डिस्काउंट मिल जाता है, तीन साल का प्रीमियम पे करने से आपको तीन साल का पॉलिसी मिलता है रिन्यूअल के लिए, लेकिन आपको उसमें डिस्काउंट आता है। How can you cover your yourself, individual basis और फ्लोटर बेसिस, मतलब दो ऑर्डर्स ले सकते हो मैक्स और थ्री किड्स आप इसमें ले सकते हो, ठीक है। या वन अडल्ट भी ले सकते हो, टू अडल्ट ले सकते हो, या फिर वन अडल्ट थ्री किड्स ले सकते हो, टू अडल्ट थ्री किड्स मैक्सिमम होता है। फैमिली ग्रैंड फादर ले सकते हो, ग्रैंड मदर ले सकते हो, फादर इन लॉ ले सकते हो, father in mother in law ले सकते हो, father mother spouse son daughter son in law daughter in law grandson grand daughter brother sister sister, इन सबको पॉलिसी में आप ले सकते हो, ठीक है। Family benefits sorry plan benefit इसमें क्या है, सम एश्योर्ड इस पॉलिसी में पाँच लाख, साढ़े सात लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख, तीस लाख, चालीस लाख, पचास lakh, seventy five lakh, one crore, one one point five C R, two hundred crore, three hundred crore, up to three crore rupees का पॉलिसी में बेनिफिट आप ले सकते हो। In patient care expenses up to the sum assured, मतलब कोई भी अगर हॉस्पिटल में एडमिट हो जाता है तो up to the sum assured benefit मिल जाता है। मतलब हॉस्पिटल में कोई भी अगर ज़्यादा इलाज के लिए चौबीस घंटे से ज़्यादा अगर एडमिट हो जाता है तो उसमें up to the sum assured आपको बेनिफिट मिलता है। बैरिएट्रिक सर्जरी, जो चर्बी जो होती है ना बॉडी में, वो काटने के लिए बैरिएट्रिक सर्जरी अगर डॉक्टर रिकमेंड करता है तो अप टू फिफ्टी परसेंट of sum assured आप ले सकते हो। Max ten lakh rupees applicable only for the sum assured, ten lakh and waiting period three years, okay, more than ten lakh rupees, ठीक है। आयुष ट्रीटमेंट यानी कि आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट ले, लेना है तो आपको इस पॉलिसी में कवर है up to the sum assured.
Thirty days of initial waiting period, अगर पॉलिसी अगर कोई इनिशियल वेटिंग पीरियड लेने के बाद इमरजेंसी के अलावा अगर लेने के बाद एक्सीडेंट होता है तो इमरजेंसी के अलावा वे ऑफ है, उसके लिए कोई वेटिंग पीरियड नहीं है। लेकिन कोई बीमारी है तो थर्टी डेज़ का वेटिंग पीरियड। अगर कोई प्री एग्जिस्टिंग इलनेस है, पहले से आपको कोई है स्पेसिफिक इलनेस वेटिंग पीरियड दो साल का है और कोई प्री एग्जिस्टिंग वेटिंग पीरियड है उसका भी दो साल का वेटिंग पीरियड दिया गया है। इसमें जो पॉलिसी आप हेल्थ एडवांटेज जो पॉलिसी है, health advantage apex plan के साथ आता है, apex plus plan के साथ आता है। जैसे मैं आपको सम एश्योर्ड यहाँ पे कंफर्म किया हूँ, ये सम एश्योर्ड पॉलिसी में लिए जा सकते हैं। बेसिक जो बेनिफिट्स कवर है, in patient treatment, hospitalisation accommodations, ठीक है, up to the sum assured, Ayush treatment cover है। Pre and post admission other policy में प्री हॉस्पिटलाइजेशन सिक्सटी डेज़ का है, पोस्ट वन एटी डेज़ का होता है। Day care procedure, all day care procedure, जितने भी डे केयर प्रोसीजर होते हैं फाइव एटी सिक्स या वो से वो ज़्यादा प्रोसीजर है, सारे के सारे जो चौबीस घंटे से कम टाइम लगता है जो सर्जरी को या डे केयर प्रोसीजर चौबीस घंटे से कम लगता है, वो इसमें सारे कवर होते हैं। ऑर्गन डोनर एक्सपेंसेस, कोई ऑर्गन आपको डोनेट कर रहा है पेशेंट को और उसकी सर्जरी करने के लिए ऑर्गन निकालना होता है, ठीक है, तो उसका भी कॉस्ट इसमें आप अप टू the sum assured ले सकते हो। अदर बेनिफिट इनबिल्ट ही है, ठीक है, other benefit surface ambulance one percent of the sum assured, ठीक, या फिर टेन थाउजेंड रुपीज़ और हॉस्पिटलाइजेशन, ठीक है, पर हॉस्पिटलाइजेशन टेन थाउजेंड रुपीज़ या फिर one percent of the sum assured. Animal bite, अगर कुत्ता या कोई स्नेक बाइट होता है, एनिमल बाइट्स होता है, कोई काटता है ना, उसका वैक्सीनेशन जो इंजेक्शन लगते हैं वो टेन थाउजेंड रुपीज़ का इसमें बेनिफिट आप ले सकते हो up to the ten thousand rupees. Restore benefit यानी कि सम एश्योर्ड आपका फिर से रिसेट हो जाता है, hundred percent of the base sum assured shall be made available even in case of partial utilization. मतलब अगर कोई सम एश्योर्ड अगर आपने दस लाख रुपए का लिया है और उसमें से आप पाँच लाख भी पार्शियली आप पाँच लाख भी अगर आप इसको यूज़ कर लेते हैं तो भी आपका सम एश्योर्ड रिसेट हो जाएगा, ठीक है, आपका सम एश्योर्ड टेन लाख से हट के फिर से आपका टेन लाख हो जाता है, वो रिस्टोर बेनिफिट में आता है, ठीक है। Any illness for the same person, same person के साथ अगर हॉस्पिटल यू आप जितना भी थोड़ा भी पार्शियली भी यूटिलाइजेशन हो जाता है, कोई की प्रोडक्ट क्या होता है पूरा यूटिलाइज हो जाता है सब में से दस का दस लाख, तभी वो रिसेट ट्रिगर करता है। इसमें कैसा पार्शियली भी आप यूटिलाइज कर ले तो आपका पूरा टेन लाख रुपीज़ फिर से रिसेट हो जाएगा। गारंटीड एक्यूमुलेटिव बोनस बीस percent sum assured max up to hundred percent of sum assured है। कोई पॉलिसी में आप क्लेम नहीं करते हैं, कोई नो क्लेम होता है पॉलिसी में, उस समय सम एश्योर्ड का बीस परसेंट तक आप उसमें गारंटेड एक्यूमुलेटिव बोनस इसमें ले सकते हो। हेल्थ चेकअप इस पॉलिसी में first policy years up to the point five percent of the sum assured और up to max ten thousand rupees on cashless basis health checkup ले सकते हो। नियरेस्ट इनके हॉस्पिटल्स होते हैं, नेटवर्क हॉस्पिटल, वहाँ पे हेल्थ चेकअप टेन थाउजेंड रुपीज़ तक ले सकते हो, ठीक है, या फिर point five percent of the sum assured. Domiciliary hospitalisation भी इसमें कवर्ड है, यानी कि कोई घर पे ट्रीटमेंट करना चाहता है डोमिसिलरी हॉस्पिटलाइजेशन, अगर कोई बेड अवेलेबल नहीं है हॉस्पिटल में या पेशेंट को मूव नहीं कर सकते तो वहाँ पे डोमेस्टिक हॉस्पिटल ले सकते हो। बैरिएट्रिक सर्जरी में आपको ऑलरेडी बताया था fifty percent of the sum assured या max ten lakh rupees. Convalescent benefits means अगर कोई पेशेंट दस दिन से ज़्यादा हॉस्पिटल में एडमिट है, टेन दिन से ज़्यादा हो गया तो लमसम बीस हज़ार रुपये मिलता है over and above sum assured. Sum assured के अलावा जो सम एश्योर्ड में आपने दस लाख लिया है ना, उसको छोड़ के बीस हज़ार रुपये मिलेगा अगर कंटिन्यू दस दिन से ज़्यादा हॉस्पिटलाइजेशन है तो पर, ठीक है, बीस हज़ार रुपये आपको लमसम मिल जाता है। <coughs> सॉरी, ऑप्शनल बेनिफिट अगर इस पॉलिसी में ऑप्शनल बेनिफिट है बट इस प्रोडक्ट में ऑलरेडी इनबिल्ट दिया है ये benefit, domestic air ambulance up to the sum assured, world wide covered twenty five lakh rupees and above होना चाहिए sum assured, ambulance assistance available है इस पॉलिसी में, टेली कंसल्टेशन अनलिमिटेड टाइम है, home care treatments five percent of the sum assured और twenty five thousand rupees max. Home मतलब घर पे हॉस्पिटल से कोई ट्रीटमेंट करके के जब घर पे आता है, जब कुछ डायग्नोसिस होता है, कंटिन्यू बीपी चेक करना होता है, ठीक है, या फिर आ, क्या होता है सलाइन जो लगती है हॉस्पिटलाइजेशन से वो, ठीक है, नीडल्स और कुछ इंजेक्शन मेडिसिन होती है कंटिन्यू देना होता है, वो घर पे ट्रीटमेंट जब लेते हैं ना उसके लिए फाइव परसेंट सम एश्योर्ड या फिर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। अपेक्स इसमें और बेनिफिट जो है can be within the additional premium, optional benefit है, ये तो इनबिल्ट फीचर्स है। अगर इसको पॉलिसी को और आप एनहांस करना चाहते हैं, मोर बेनिफिट्स लेना चाहते हो, तो इसमें आप मैटरनिटी बेनिफिट ले सकते हो up to the three delivery maternity benefit ले सकते हो, ten percent of the base sum assured और max ten lakh rupees maternity का बेनिफिट मिलता है। न्यू बॉर्न बेबी कवर है, ट्विंस अगर ट्विंस हो जाता है तो वो आपको मैटरनिटी कवर भी per newly born baby child over and above maternity limit. अगर न्यू बॉर्न बेबी तभी कवर होता है अगर आप मैटरनिटी लिया है तो भी न्यू बॉर्न बेबी इसमें कवर होता है। Vaccination for new born baby first year आपको one percent of the sum assured मिलता है और max ten thousand rupees. Critical illness आप एड ऑन करा सकते हो, ठीक है, फिफ्टी लाख रुपीज़ मैक्स है और equal to the sum assured आप ले सकते हो। Person accident, death, person accident, permanent sorry partial temporary disable होता है तो भी आप ले सकते हो। परमानेंट पार्शियल डिसेबल हो जाता है तो भी आप इसमें पर्सन एक्सीडेंट कवर आप ले सकते हो, ठीक है, मैक्स फिफ्टी लाख रुपीज़ या फिर सम एश्योर्ड तक। सम एश्योर्ड प्रोटेक्टर अवेलेबल है, जैसे भी आपको जो पॉलिसी में नो क्लेम फी ईयर्स होता है बीस परसेंट का सम एश्योर्ड मिलता है आपको, बीस percent of the sum assured आपका इंक्रीज होता है सम एश्योर्ड, वो प्रोटेक्ट करने के लिए वो कम नहीं होना चाहिए, उसके लिए आपको सम एश्योर्ड प्रोटेक्शन दिया है। क्लेम प्रोटेक्टर यानी कि नॉन पेबल आइटम्स होते हैं, मेडिकल के टिश्यू हो गया, टॉवल हो गया, जेरोक्स हो गया, फूड्स हो गया, जो खाना जब हॉस्पिटल में कोई एडमिट होता है हॉस्पिटल से खाना मिलता है वो आपके पॉलिसी में सम एश्योर्ड में कवर नहीं होता है, जो पॉलिसी में वो नॉन मेडिकल आइटम्स है। अगर आप क्लेम प्रोटेक्टर इसमें ऐड करते हो एडिशनल प्रीमियम के साथ तो वो भी आपको पैसा देने की ज़रूरत नहीं, फूड एंड उसके भी नैपकिन और टॉवल्स के वो भी आपको मिल जाता है, ठीक है। Wellness and value added service है, इस पॉलिसी में वैल्यू एडेड सर्विस आप ले सकते हैं, मतलब आप कोई रेगुलरली आप हेल्थ चेक करते हो या ये जो योगा जाते हो या फिर आप जिम ज्वाइन करते हो वन ईयर मेंबरशिप का, उसमें आपको प्रीमियम में ये पॉइंट्स मिलते हैं, दो सौ पॉइंट्स, हज़ार पॉइंट्स, ठीक है, ऐसे पॉइंट्स मिलते हैं, ठीक है। ये प्रोडक्ट्स में आपको लिखा रहता है, वो पॉइंट्स आप उसको वन वन पॉइंट्स का पॉइंट ट्वेंटी फाइव पैसा आपको मिलता है, ठीक है, ट्वेंटी फाइव पैसा, तो वो आप बेनिफिट ले सकते हो। अगर आप कोई हेल्थ चेकअप रेगुलर करते हैं तो थोड़ा थोड़ा आपका प्रीमियम डिस्काउंट हो जाता है। कोपे इसमें जीरो है, अगर आपको कोपे चाहिए तो टेन परसेंट का ले सकते हो या ट्वेंटी परसेंट का ले सकते हो। अगर आपको बिल्कुल कोपे नहीं चाहिए तो जीरो परसेंट कोपे भी अवेलेबल है। पीडी वेटिंग पीरियड तो दो साल का मैंने बताया, स्पेसिफिक कंडीशन दो साल है। बैरिएट्रिक सर्जरी थ्री थ्री इयर्स का है। Initial waiting period thirty days, initial waiting period पर क्रिटिकल इलनेस सिक्सटी और नाइन्टी डेज होता है। सर्वाइवल पीरियड कोई भी नहीं है, जीरो सर्वाइवल पीरियड है। जोन बेस्ड प्राइसेस पॉलिसी में दिया है, जो भी अगर कस्टमर खरीद रहा है तो जोन बेस के ऊपर प्राइस दिया जाता है। यहाँ पे NCR Delhi and following district है, फरीदाबाद। यहाँ पे वीडियो पॉज करके आप यहाँ पे सिटी के नाम दीजिए। अगर इस सिटी में आप अगर है तो आपको प्रीमियम में कोई डिस्काउंट नहीं मिलता है। अगर आप जोन टू में है तो वहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का डिस्काउंट दिया जाता है। लेकिन अगर जोन टू में आप आते हैं तो आपको ट्रीटमेंट जोन टू में ही लेना होता है, टू ही में आपको ट्रीटमेंट लेते हैं तो आपको कोई कोपे नहीं है। अगर जोन टू का कस्टमर अगर है और जोन वन में जा रहा है तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का मिल रहा है जोन टू में। यहाँ पे जोन टू में ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट डिस्काउंट है और जोन थ्री में फिफ्टीन परसेंट का डिस्काउंट होता है। अगर जोन टू का कस्टमर प्रीमियम के ऊपर डिस्काउंट लेता है ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का, अगर ट्रीटमेंट जोन वन में जाके करेगा तो यहाँ पे जो भी मेडिकल के बिल्स आएंगे जोन वन में, वहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का कोपे लगेगा। अगर कोई जोन टू का कस्टमर जोन थ्री में जाता है तो कोई नहीं है। जोन थ्री का कस्टमर अगर जोन टू में जाएगा तो यहाँ पे पंद्रह परसेंट का कोपे लगेगा जोन टू में अगर इलाज कराता है, क्योंकि जोन थ्री में उन्होंने पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट लिया है प्रीमियम के ऊपर। ट्रीटमेंट जब कराएंगे तब पंद्रह परसेंट का कोपे देना पड़ेगा। अगर आपको कोपे नहीं चाहिए तो जिस जोन में आप पॉलिसी खरीद रहे हो तो उसी जोन के हॉस्पिटल अगर एडमिट होना ज़रूरी है, ठीक है, वो जोन बेस्ड प्राइसिंग है। मैक्स एज मैंने बता दिया, फ्यूलिक पीरियड जब पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स आपको आते आते हैं या प्रीमियम पॉलिसी इशू हो जाता है, वहाँ से पंद्रह दिन तक अंदर पॉलिसी के डॉक्यूमेंट्स रिव्यू करके अगर आप आपको सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा है पॉलिसी का तो आप कैंसिल करा सकते हो। ग्रेस पीरियड थर्टी डेज होता है, ठीक है, पॉलिसी में अगर ड्यू आने के बाद थर्टी डेज के अंदर आप उसको रिन्यू करना होता है। टर्म्स एंड रिन्यूअल ऐसा कुछ नहीं है, प्रीमियम वगैरह सब कुछ ठीक है, ठीक है। मल्टी पॉलिसी डिस्काउंट्स, ठीक है, अगर आप दो ईयर्स का पे करते तो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का डिस्काउंट मिलता है, तीन साल का पे करना चाहे तो टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाता है। Soft documents, soft copy discounts hundred applicable of policy document soft copy only. अगर हार्ड कॉपी नहीं चाहिए तो hundred rupees applicable if the opt is avail policy in a soft copy only. अगर आपको कोई फिजिकल डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए तो आप सौ रुपये का डिस्काउंट ले सकते हैं, नहीं आपको चाहिए तो आपको ये सॉफ्ट कॉपी जो है आपको ईमेल पे आएगा सॉफ्ट कॉपी, नहीं आता हार्ड कॉपी चाहिए तो सौ सौ रुपये का डिस्काउंट है वो कि वो आपके ऊपर डिपेंड है आपको क्या करना है फ्यूलिक पीरियड का, ठीक है। ये कैंसिलेशन है, अगर आप मंथ्स एक्सपायर्ड, अगर जीरो टू थ्री मंथ्स में ट्वेंटी फाइव परसेंट अगर कैंसिलेशन करना चाहते हो, थर्टी डेज़ का जो फ्यूलिक पीरियड है उसमें तो कोई नहीं है, लेकिन zero to three months twenty five percent अगर Three to six month fifty percent जो प्रीमियम आपने पे किया ना उसका वो काट के इतना आपको चार्ज लगेगा आपको। सिक्स टू नाइन मंथ्स इतना और नाइन टू ट्वेल्व मंथ कुछ भी नहीं मिलेगा आपको। ये नाइन ईयर से ज़्यादा तो हंड्रेड परसेंट चार्ज लगने वाला, कुछ नहीं मिलना है आपको। टू इयर्स पॉलिसी मंथ, अगर दो साल होने के बाद अगर एक पॉलिसी पहले साल तो कैंसिल नहीं किया, दूसरे साल अगर आपने प्रीमियम पे किया है और वो जीरो टू वन मंथ के अंदर अगर कैंसिल करना चाहते हो वो ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है। तीन साल पॉलिसी प्रीमियम, ठीक है, मतलब जो प्रीमियम आप पे कर रहे हैं, कितने साल का आप पॉलिसी प्रीमियम पे कर रहे हैं, ठीक है, वैसे कैलकुलेशन करते हैं उसके बाद तो कोई नहीं है, ठीक है, फर्स्ट ईयर का, लेकिन आप टू टू ईयर्स का पे करते हो, तीन तीन साल का पे करते हो तो वो ये चार्ट है। दो साल का वीडियो पॉज करके देख लीजिए, ये वाला है, तीन साल का चार्जेस ये है अगर आप कैंसिलेशन करना चाहते हो, ठीक है। ये एक्सक्लूजन्स है, exclude for the two policy, video pause करके आप देख सकते हो, एक्सक्लूजन्स है, ठीक है। ये बेनिफिट्स पॉलिसी के बारे में अगर आपको लगता है, ठीक है, पॉलिसी को बेनिफिट्स आपको अच्छे लग रहे हैं, ठीक है, आप वीडियो को अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हो और आपके दोस्त या फैमिली फ्रेंड्स को आप शेयर भी कर सकते हो। अगर पॉलिसी को खर्च परचेस करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में Contact Us का लिंक दिया है, वहाँ पे आपका मोबाइल नंबर नाम छोड़ दीजिएगा, मैं आपको खुद कॉल करके क्या बेनिफिट्स है और क्या प्रोडक्ट्स के बारे में है, क्या प्रीमियम चार्ज लगेगा, कितना प्रीमियम आएगा, सारा बेनिफिट्स मैं आपको एक्सप्लेन करके बता देता हूँ, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ आप लाइक कर सकते हो या फिर हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही वीडियो के लिए, थैंक यू, बाय बाय।